बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to TechTimez YouTube channel. TechTimez YouTube channel की इस वीडियो के बारे में हम आपको आगाह करेंगे, हम आप लोगों को समझाएंगे कि हम इसमें कौन-कौन सी चीज़ को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो इसमें हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि हम अपनी जीमेल के ऊपर कैसे हम Recovery Number ऐड कर सकते हैं। हमारे पास एक जीमेल होगी और उसके ऊपर हम आप लोगों को Recovery Number ऐड करके दिखाएंगे और आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप करके समझाएंगे। तो इस वीडियो में हम कंप्लीट डिटेल के साथ ये सब कुछ करने वाले हैं। आप सबको हम लाइव करके दिखाएंगे, आप सबके सामने हम ये करके दिखाएंगे और ऑल टू ऑल प्रूफ देंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें, comment कर दें, शेयर कर दें और अगर हम हमारे चैनल पर न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तो पहुंचता रहे। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आइए आपको ले चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर।
तो इस वक्त हम अपने मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर आ चुके हैं और इधर से हम आप लोगों को बताएंगे कि जीमेल के ऊपर कैसे हम नंबर ऐड करेंगे। सबसे पहले हमने जाना है जीमेल ऐप के अंदर, वहाँ से हम अपनी जीमेल सिलेक्ट करेंगे और देखेंगे कि किस के ऊपर हम अपना नंबर लगाना चाहते हैं। यहाँ से हम ये आइकन जो बना हुआ है इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे हम देख लेते हैं कि कौन सी जीमेल है और किस पे हम लगाना चाहते हैं। ये मेरी काफ़ी जीमेल पड़ी हैं तो मैं इस वक्त किसी भी एक जीमेल के ऊपर लगा देता हूँ। तो इस वक्त मैं इस पर लगा देता हूँ। इसको ओपन करने के बाद मैं सबसे पहले इस पर क्लिक कर, करूँगा और इसके बाद मैनेज योर गूगल अकाउंट पे जाऊँगा। जैसे ही मैं मैनेज योर गूगल अकाउंट पे जाता हूँ, यहाँ से हम अपनी ये जो जीमेल है इसके ऊपर हम अपना नंबर ऐड करेंगे। रिकवरी में नंबर ऐड किया जाता है तो हम इस वक्त ऐड करने जा रहे हैं। अभी थोड़ा सा सर्चिंग ले रहा है। सर्चिंग लेने के बाद एक हमारे पास न्यू पेज ओपन होगा और ये हो चुका है हमारे पास न्यू पेज ओपन। तो यहाँ से हम अपना नंबर ऐड करेंगे। तो सबसे पहले आपने जाना है सिक्योरिटी में और सिक्योरिटी में क्लिक करने के बाद हमने जाना है रिकवरी फ़ोन पे। रिकवरी फ़ोन ये हमारे पास सामने शो हो गया है और इस वक्त इसमें कोई भी नंबर ऐड नहीं है। तो यहाँ पे हम अपने इस पे क्लिक कर लेते हैं। इस पे क्लिक करने के बाद हमारे पास एक न्यू पेज ओपन होता है और इस पेज को हम देख लेते हैं। इस पेज के अंदर हम अपना नंबर ऐड करेंगे। ये हमसे पासवर्ड मांग रहा है कि इसका पासवर्ड कौन सा है। तो इस वक्त हम इसमें कोई भी पासवर्ड डाल देते हैं, शायद ये हमारा पासवर्ड हो। हाँ, तो ये हमारा पासवर्ड इस वक्त लग चुका है और यहाँ से हम ऐड रिकवरी फ़ोन पे क्लिक करके अपनी अपना नंबर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना नंबर डाल देता हूँ zero three four zero zero six seven one three two nine and next पे क्लिक कर देता हूँ और गेट कोड पे क्लिक करता हूँ। तो ये मेरे नंबर पे कोड जाएगा, वो हमने इधर देना है।
और ये हमारा वेरीफाई हो जाएगा। तो इस वक्त हमारे मोबाइल के ऊपर कोड आ चुका होगा, तो हम देखते हैं, मैसेज में जाते हैं तो देखिए मैसेज के अंदर एक मैसेज आया हुआ है, तो हम वो देख लेते हैं। ये देखिए मेरे पास दो मैसेज आए हुए हैं, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और उसके बाद यहाँ पे आकर इस पर क्लिक कर देता हूँ और वेरीफाई पे क्लिक करता हूँ। तो ये देखें हमारा नंबर वेरीफाइड हो चुका है। तो ये सारा तरीक़ाकार था और इसके अंदर हमने आप लोगों को बताया कि नंबर कैसे ऐड किया जाता है। यहाँ से अगर हम आप चाहें तो इसको रिमूव भी कर सकते हैं। जस्ट हमें ये इस डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा और रिमूव नंबर पे क्लिक करना पड़ेगा, तो ये हमसे रिमूव हो जाएगा। तो बैक ले चलता हूँ, तो ये हमारे पास रिमूव भी हो चुका है। यहाँ से हम मैंने एक छोटा सा और काम भी आप लोगों को बता दिया है कि कैसे रिमूव किया जाता है। सबसे पहले हमने ऐड किया, उसके बाद फ़ौरन उसको रिमूव कर दिया, तो इस वक्त हमारे पास यहाँ पे नंबर शो नहीं हो रहा। अगर यहाँ से पे आप रिकवरी जीमेल ऐड करना चाहते हैं, यहाँ पे रिकवरी ईमेल पे क्लिक करेंगे, यहाँ से फिर पासवर्ड देंगे और वहाँ पे आपको रिकवरी मेल डालनी पड़ेगी, तो हमारी रिकवरी जीमेल भी ऐड हो सकती है। इसके अलावा एक और चीज़ होती है टू स्टेप वेरिफिकेशन, कि टू स्टेप वेरिफिकेशन कैसे की जाती है। ये टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑफ है, यहाँ पे हम क्लिक करके इसको ऑन भी कर, कर सकते हैं। जस्ट इस पे क्लिक करेंगे, जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये भी हमारे से पासवर्ड मांगेगा। पासवर्ड मांगने के बाद फिर वही नंबर हमें ऐड करना पड़ेगा। नंबर ऐड करने के बाद ये यहाँ पर भी हमारा नंबर ऐड हो जाएगा। तो ये मेरे पास गूगल की तरफ से ऑप्शन आ रहा है, तो मैं वेट कर देता हूँ, ऐप को क्लोज़ नहीं करता। तो यहाँ से हम टू स्टेप वेरिफिकेशन पे क्लिक करके यहाँ से टू स्टेप वेरिफिकेशन भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम ऐड नहीं करना चाहते क्योंकि हमारा टॉपिक था जस्ट Recovery Number ऐड करने का, तो वो हमने करके दिखा दिया आप लोगों को और साथ ही हमने आप लोगों को रिमूव करके भी दिखा दिया। तो ये थी आज की वीडियो और इस वीडियो में हमने कंप्लीट डिटेल के साथ बताया। नेक्स्ट वीडियो में हम इंशाल्लाह न्यू टॉपिक पे आएंगे और न्यू टॉपिक पे बात करेंगे। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।